आप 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 एक पेपर और पैनल लेकर बैठ सकते हैं और सारी चीज़े आप अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेल एजुकेशन काफी सारे ऐसे स्टुडेंट्स इस चैनल पे हैं जो डियू जैट को क्रैक करके अपने ड्रीम कॉलेज शही सुगदेव कॉलेज और बिस्ने स्टेडिस में जाना चाते हैं तो आज जो है इस वीडियो में आपको बताने वाला तो मैंने किस तरह से पूरे एक्जाम को प्लान किया था किस तरह से उसकी तयारी कीती हैं पहले अटेड में क्रैक करके कैसे में शही सुगदेव कॉलेज गया था तो पूरी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपका डेली पढ़ाई का स्केडियूल किस तरह से रहना चा तो काफी सारे ऐसे स्टुडेंट्स होते हैं जो आप देखोगे SRCC या फिर हंसराज हिंदू जैसे टॉप कॉलेज छोड़के सुगदेव कॉलेज में आते हैं क्यूंकि उन्हें जो अपना करियर है वो मैनेजमेंट में बनाना होता और सुगदेव कॉलेज की अच्छोगा एक ड्रीम रहता है और इस कॉलेज से निकलें ताकि ग्रेजोशन के बादियम अच्छी अच्छी टॉप कंपनीज जैसे Ernst & Young, PwC, Google, Facebook ऐसी कंपनीज में जा पाएं और उसके बाद अगर आप MBA प्लान करते हो तो काफी ज़ादा एडवांटेज आपके पास तो अब अगर मैं बोलू कि इस एक्जाम में entry कैसे होती है तो इसका एक्जाम होता है DUJ का ठीक है अब DUJ का जो एक्जाम होता है उसमें आपके total 100 questions आते हैं 25 questions आपके quant के होते है 25 questions आपके LR which is reasoning and analytical ability के होते है 25 questions आपके English के होते है and 25 questions आपके business and general awareness के होते है तो total आपका 400 marks का paper पर होता है अगर आप सही answer करते हो तो plus 4 आपको मिलते हैं अगर आप गलत करते हो minus 1 मिलते हैं अगर आप question को छोड़ देते हो तो आपको 0 marks मिलते हैं जिन बच्चों का top scores आता है उनको फिर ये finally call करते हैं तो 2 hours का आपका ये exam है अब अगर आप बोलू कि आपके quant में क्या क्या पूछा जाता है तो आपका arithmetic section जो profit and loss percentages, number system, algebra, linear equation, quadratic equation, फिर आपका modern math जिसमें probability, permutation, combination फिर higher math के questions भी इसमें कुछ पूछे जाते हैं अगर हम बात करें reasoning and analytical ability में इसमें क्या क्या topics हैं, verbal में क्या क्या topics हैं तो एक-एक करके अगर मैं topic समझा हूँ, तो जैसे कि हमने बताया, quant में arithmetic, number system, algebra, geometry, modern math, जिसमें आपका higher math भी include हो जाता है, फिर अगर हम reasoning की बात करें तो यहाँ पर आपकी logical reasoning, थोड़े बहुत question, data interpretation के, arrangement के question, फिर basic LR जो होता है, blood relation, coding, decoding, ठीक है, यह सारी चीज़े, then अगर आप verbal देखोगे, इसमें आपके reading comprehension, vocabulary, grammar based error, fill in the blanks, यह सारे questions आते हैं, then आपका general awareness, जिसमें आपकी current affairs आती है, last one year की, then आपकी business awareness आते है, business awareness में brands के उपर questions आते हैं, इस brand की कौन सी tagline है, इस company को किसने acquire किया, कौन सी company का कौन CEO है, then इसके बाद कुछ question static gk, static gk होती है, जो आपकी change नहीं होती, जैसे history हो गया, geography हो गया, polity हो गया, यह सारी चीज़े आपसे हाँ पे पूछी जाती है, अब question यह निकल के आता है, सर अगर मैं एक average student हूँ, तो क्या मैं crack कर सकता हूँ, देको कोई भी student crack कर सकता है, किसी भी entrance exam को clear करने के लिए, आपको commitment दिखाने के लिए, मतलब सर मैं तयार हूँ मेहनत करने के लिए, आप अगर एक अच्छा career बनाना चाहते हो, आप serious हो कि मुझे एक top institute में जाना है, तो आपको एक self commitment देना पड़ेगा, सर मैं पढ़ने के लिए तयार हूँ, तो कोई भी student average और intelligent वही होता है, average student give up कर देता है, वो मेहनत करने से डरता है, और जो intelligent होता है, जो topper होता है, वो consistently हर दिन effort डालता है, तो अगर आप effort डालने के लिए तयार हो, तो आप भी definitely इस exam को crack का सकते हो, तो आपकी preparation को, अगर अच्छे से करना है, तो मैंने कहा six phases मन तयारी करो, क्योंकि इसी तरह से मैंने भी अपनी तयारी की थी, तो वो six phases क्या है, सबसे पहला जो हमारा phase है, वो है concept is power, basics हमें strong करने हर एक topic है, चाहे वो quant हो, चाहे वो LRO, सब के concepts आने बहुत ज़रू अगर आपके basics अच्छे नहीं होंगे, सिरफ shortcut से कोई exam crack नहीं किया जाता, तो सबसे पहला step करो, कि अपने basics को build करो, number two, number of questions practice करो, जो भी topic आप सीख रहे हो, let's say आपने percentage topic आज पढ़ा, ठीक है percentage topic आपने पढ़ा, तो इस topic के उपर at least 50 questions practice करो, जब आप 50 questions practice करोगे तो आप ह type का question कर पाओगे, then आपकी आती है step 3, वो है speed बनाना, अब हमें speed बनाना है, क्योंकि आप exam में limited time है, हमें questions करने है, तो आप speed कैसे बनेगी, speed बनाने के लिए आप different methods use कर सकते हो, जैसे option method होता है, elimination approach होती है, substitution method होता है, approximations होता है, जिसकी help से आप एक question को कम से कम time में solve कर पात analysis हो, जो भी exam आप देना चाहते हो, उसके mocks आपको जरूर देने है, मैंने भई बहुत सारे mocks दिये थे, और उसका advantage मुझे मिला, क्योंकि जितने मैं mocks देता गया, उतना मुझे पता चल कर गया कि इतने time में ये questions हो पा रहे हैं, यहाँ पे time मेरा जादा लग रहा है, यह म mocks हमेशा देने चाहिए, उसी से आपको benefit मिलता है, फिफ्ट है analysis, जितना जरूरी mocks देना है, उतना ही जरूरी उसका analysis देखना, भई 100 questions मेरे सामने थे, मैंने paper को submit किया, मेरे कितने questions गलत थे, कितने questions मेरे से attempt नहीं है, उनको resolve करना, और फिर चीज़ों को समझना कि यार क्य ऐसा तो नहीं था, मैं ये वाला question जल्दी कर सकता था, बट क्योंकि मैंने उस वाले question में time जादा लगा दिया, मेरा time waste हो गया, तो ये strategy आपको build करनी है, और ये build कब होगी, जब आपका concept strong होगा, और आप mocks दे रहे होगे, then number 6 है newspaper reading, newspaper reading आपको करनी है, क्योंकि newspaper readings है न, बह daily basis पे 45 minutes से 60 minutes आपको newspaper पढ़ना चाहिए, कौन से newspaper पढ़ना चाहिए, अगर आप mint newspaper पढ़ सकते हो, बहुत अच्छा newspaper है, आप Indian Express भी read कर सकते हो, वो भी अच्छा newspaper है, ठीक है, तो इन दोनों newspaper को आप follow कर सकते हो, अच्छे newspaper से, यहां से आपको काफी जादा advantage मिल जाएगा, ठीक है, अगर आप यह सारी पढ़ाई खुद कर सकते हो, well and good, देखो कोई भी exam जो है, वो आप self study से clear कर सकते हो, provided कि आप बिल्कुल disciplined student हो, आपको पता है, मुझे daily तीन घंटे, चार घंटे पढ़ना ही पढ़ना है, और आपके सामने content है सारा का सारा, लेकिन अगर आप चा UJAT, IPMAT and जितने भी आपके BBA के exams है, BMS के exams है, उन सब के लिए ये more than enough है, चाहे वो symbiosis हो, चाहे वो Christ हो, चाहे वो आपका नार्सी मुन जी का exam हो, चाहे वो Xavier हो, हर exam के लिए आप तयार हो जाओगे, तो इस course को मैंने कैसे design किया है समझ लो, यहाँ पर मैंने 150R के आपको video lectures दिये है, इन video lectures में क्या है, आपको quants मिलता है, आपको LIDI मिलता है, आपको GK मिलता है, आपको English मिलता है, मतलब एक ही platform पे आपको सारे के सारे video lectures basic से लेके advance तक, हर एक topic जैसे मनलो percentage है, बिल्कुल basic से concept चिखाए, आप शॉर्टकर्स बताए, उसके questions प्रेक्टिस कराए वी आपका login ID, password होता है, वहाँ पे जब आप login करते हो, वहाँ पे हर एक topic का assignment होता, आपके सामने एक छोटे-छोटे topic वाइस test होते हैं, तो उन test को जब आप appear करते हो, तो जो आप video lecture से सीख के आए हो, उसकी application अब आप सीख पा रहे हो, जब भी कोई test summit होगा, उसका analysis आपके सा interface, उनके notes आपको मिल जाते हैं, ताकि आपका revision हो जाएं, यहाँ पे तुमारी preparation हो गई, अब जितने भी आपके exams हैं, उनके full-length mocks भी आपको मिलते हैं, तोटल आपको 30 plus full-length mocks मिलते हैं, जिसमें आपके 5-7 DUJ के, 5-7 MAD के, 5-7 Symbiosis के, 5-7 Narci Monji के, तो हर एक exam के लिए आप तयार हो जाते हो, यह जितने भी mocks हैं, यह actual exam के ओपर based होते हैं, इन exams का detailed solution और analysis आपके सामने आता है, ताकि आप यह देख पाओ, आप कहाँ पे सही जा रहे हो, और कहाँ पे improvement का scope है, तो पूरी आपकी full-fledged यह preparation हो जाती है, इस course को करने के बाद अलग से नहीं आपको को करनी, नहीं कोई और coaching join करनी, कुछ नहीं करना, पूरी तयारी हम आपकी यहां पे करा देंगे, minimum time में maximum output, क्योंकि जब मैंने यह crack किया था, मैंने देखा कि यह इतने सारे sources होते थे, इतनी सारी books होते थी, कहां से क्या पढ़ूं, और book में से चीज़ें समझने में time लगता वीडियो लेक्चर, मैंने हर एक चीज़ बहुत simplified तरीके से सिखाई है, तो इससे benefit मिलता है, ठीक है, और इसकी अगर details देखें, क्या details है, तो यह हमारे सामने details है, कि यह last entrance exam तक आपका चलता रहेगा, जब तक आपके सारे इस साल के paper नहीं हो जाते, यह एक video course है, जो आप windows, laptop या android phone में चला सकते हो, किसी भी एक device में आप अपने course को चला सकते हो, इसमें आपके सारे के सारे video lectures, basic से advance तक मिलेंगे, पूरा का पूरा syllabus हम लोग cover करेंगे, topic wise test आपको मिलेंगे, आपके practice के लिए, full land mocks आपको मिलेंगे, course जो especially designed है, BBA, BMS, ITMAC, experience के लिए, and आपको प included है, बहुत सारे coaching institutes काफी ज़्यादा high charge करते है, 20,000, 30,000, बढ़ हमने एक बहुत ही affordable course बनाया था कि हर एक बच्चा इस exam को appear करें और उसके लिए, अच्छे से अच्छा तयार होके इस exam के लिए जाए, ठीक है, तो इसी लिए हमने इस course को design किया है, अगर आप हमारी demo lectures दे जाएंगे, उन demo lectures को देखो, और उसके बाद अगर आपको join करने का plan हो, तो आप यहाँ पे join कर सकती हो, ठीक है, अगर आपको मैं बताओ, daily आपको कैसे पढ़ना है, कौन-कौन से important topics है, तो यहाँ पे आप देख लो, quants की जो मैंने topics बनाये हैं, वो मैंने six modules में अपने video course म बनाये हैं, और अगर आप खुद भी पढ़ते हो, यह topics आपको करके जाने है, arithmetic में time and work, pipe system, averages, percentage, ratio proportion, profit and loss, mixture allegations, simple and compound interest, फिर number system पे concepts, LCM, SCM, divisibility rule, unit digit, last two digits, maximum power, trailing zeros का concept, फिर geometry में triangles, circles, quadulators, polygons, coordinate geometry, then algebra के अगर आप बात करोगे, तो identities, linear equations, quadratic equation, high order equation, concept of roots, special equations, modern math में आपको when diagram, set theory, sequence in series, APGP, permutation combination, probability, functions आपको पढ़ना है, then higher math पे आपको 12th की class की पूर एक पूरी math पढ़ने है, तो यह सारी की सारी चीज़े हम आपको video course पर provide भी करते हैं, और आप खुद भी पढ़ रहे हो, तो इसी तरह से topics आपको finish करने हैं, then verbal में vocabulary है, verbal ability है, reading comprehension है, grammar है, और critical listening है, तो यह पांचों modules है, यह topics आपको करके जाने हैं, इनके video lectures भी हम लोग provide करते हैं, and अगर आप खुद पढ़ रहे होते हैं, सारी topics के notes बना लो, यह आपको पढ़के जाना है, इसके बाद अगर हम LRDI की बात करें, तो आपको basic LR करना है, आपको advanced LR करना है, आपको data interpretation करना ह है, and abstract reasoning करना है, ठीक है, alphabet test, blood relation, calendar, clock, coding, decoding, directions, and उसके बाद linear arrangement, complex arrangement, circular arrangement, logical condition, data interpretation में, tables के questions, missing tables, charts and diagrams, data sufficiency, then abstract reasoning होता है, visual reasoning, आपको कुछ diagram दे रखा होता है, उसके basis आपको बताना होता है, next diagram कौन सा होगा, ठीक है, इसके बाद देखे तो general knowledge में आपको 3 modules हम लोग provide करते हैं, and आप खुद भी कर रहे हो, तो यह सारे topics करने है, static gk, current gk, and business awareness, static gk में आपको पूरी-पूरी history, एकदम story form में सिखाई है, quality, आपको story की हर तरह से learn कराई है, पूरी geography, art and culture, physics, chemistry, bio, music, world history, awards, books and authors, invention, discoveries, तो यह करने बाद अब static gk में इतने पक्के हो जाओगे, कि काफी सारे questions कर पा हर मंत की compiled video मिलती है, जिससे आप बिल्कुल sorted रहते हो, कि पूरे मंत में जो भी important चीज़े हुई थी, अगर आप से कोई miss भी हो गई थी, या आप पूरा एक revision करना चाते हैं, तो मंतली video देखो, and you are sorted, then आपको business awareness के lectures मिलते हैं, पूरे business groups कितने हैं, products and brands कितने हैं, कौन-कौ उनके founders कौन है, business personalities कौन है, major advertisement campaign, ताकि जो business awareness वाला section है, वो भी आप अच्छे से कर पाऊते हैं, सारे topics आपको करने हैं, आप join करना चाते हो, तो नीचे description में link है, उस number पे whatsapp कर दो, demo lectures देख लो, and अगर आप खुद पढ़ रहे हो, तो मैंने अपनी पूरी strategy आपको बता दिय मैंने कौन-कौन से topics पढ़े थे, किस तरह से अपना planner divide किया था, उसको आप follow करके, अपने dream college, सुखदेव college को crack कर पाऊगे, I hope आपको ये video अच्छी लगी होगी, कुछ नया आपने यहां से सीखा होगा, all the very best, thank you so much, and take care.